आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार Future Online Classes Sonpur में। और जैसे कि आप सभी लोगों का जो है फर्स्ट ईयर 2023 से 25 सेशन का एडमिशन जो है कंफर्म हो चुका है। और आप सभी लोगों का जो है एक सवाल बहुत ज्यादा आ रहा था कि आपका जो क्लास है वो कब से चलेगा, इसके रिगार्डिंग जो है सर बता दीजिए, बता दीजिए, मेरा सर खाए जा रहे थे, इसके रिगार्डिंग आपको हम बताने वाले हैं। तो ध्यानपूर्वक यहाँ ध्यान दीजिएगा कि जो आपका डीएलएड फर्स्ट सेमेस्टर के लिए आपका एडमिशन हुआ है, डीएलएड आपका जो है फर्स्ट सेमेस्टर अगर हम बात कर ले सेशन की तो 2023 से आपका जो है 25 सेशन के लिए हुआ है। और आपका पता था कि सर क्लास कब से चलेगा कॉलेज में, इसके रिगार्डिंग आप मुझे बता दीजिए। तो इसके रिगार्डिंग मैं आपको कुछ बता नहीं सकता। इसके रिगार्डिंग क्या है कि कुछ मैं आपको नहीं बता सकता। कारण क्या है मैं आपको बताना चाहूंगा कि तो बहुत सारे कॉलेज में जो है ना, बहुत सारे कॉलेज में समझिएगा, बहुत सारे कॉलेज में क्लास आपका स्टार्ट हो चुका है, क्लास जो है आपका स्टार्ट है, समझ गए। और बहुत सारे कॉलेज में जो है ना क्लास आपका जो है स्टार्ट नहीं है, क्लास आपका स्टार्ट नहीं है। अब मैं आपको कारण बता देता हूं, अब मैं आपको कारण बता देता हूं। प्राइवेट कॉलेज वाले जो है ना वो अपने अनुसार से आपको नोटिस भेज दिए होंगे ग्रुप में। आपको ये मालूम होना चाहिए आपने जिस कॉलेज में एडमिशन लिया है वहां पर आपको जो है व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ा गया होगा, वहां पर जो है व्हाट्सएप ग्रुप में आपको जोड़ दिया गया होगा। उस ग्रुप में आपको कुछ ना कुछ जरूर मैसेज आया होगा, नहीं भी मैसेज आया ना तो आप एक बार जो है अपने कॉलेज से, आप अपने जो है एक बार कॉलेज में कॉल करके जरूर पूछे कि सर हम लोगों का क्लास कब से चलेगा। बाकी मैं आपको बता दूं बहुत सारे कॉलेज में जो है जनवरी से स्टार्ट हो चुके हैं, कितने सारे कॉलेज जो है दिसंबर में ही स्टार्ट कर दिए थे। तो आप लोग एक बार जरूर कॉलेज में संपर्क कीजिए। और बाकी इस वीडियो के नीचे जो है आप लोग कमेंट कीजिएगा, जो बच्चे नजदीकी कॉलेज से होंगे कि सर कहाँ कहाँ कॉलेज स्टार्ट हो गया है, मुझे आप लोग इन्फॉर्म कीजिए। और एक और नोटिस आपको हम बताना चाहेंगे Diet siwan की, जहां पर जो है आपका कॉलेज स्टार्ट कर दिया गया है और वहां पर एसीपी वन भी स्टार्ट कर दिया गया है। जैसे देखिए हम यहाँ पर बात करेंगे Diet siwan की, हम यहाँ पर बात करेंगे Diet siwan की, तो यहाँ पर क्या है कि आपका जो है क्लास को स्टार्ट कर दिया गया है। क्लास यहाँ पर जो है आपका स्टार्ट है, क्लास आपका जो है स्टार्ट है। और साथ ही साथ जो है क्लास के साथ साथ आपका जो है एसीपी वन भी जो है स्टार्ट कर दिया है, जो कि आपको स्कूल में जाकर पढ़ाना होगा, जो कि आपको स्कूल में जाकर पढ़ाना होगा और आपको जो है ट्रेनिंग लेना होगा। तो ये भी चीजें आपको जो है जारी कर दिया गया है। बोलिएगा कि सर झूठ बोल रहे हैं, हम झूठ नहीं बोल रहे हैं। अब आइए हम आपको ले चलते हैं दूसरे स्क्रीन पर, आइए हम आपको दूसरे स्क्रीन पर ले चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि क्या हुआ है। Diet siwan वाले बच्चों का तो डर रहे होंगे इसी तरह कि अब हम करें तो करें क्या। ये देख सकते हैं कि आपका नोटिस यहाँ पर ये देख सकते हैं, ये आपका जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान Diet siwan आपको नजर आ रहा है। और यहाँ पर जो है फोन नंबर दिया गया है, जो बच्चे Diet siwan से है पता कर लीजिए फोन नंबर पर कॉल करके। यहाँ पर आपका ईमेल भी दिया गया है। और ये देख सकते हैं कि सूचना जो है आपका एक एक दो हजार चौबीस को जारी किया गया है। कब जारी किया गया है? एक जनवरी, यानी कल जो है ये आपका सूचना जो है जारी किया गया था। और सूचना क्या है वो देख लीजिए, सूचना साफ साफ तौर पर कहा गया है। एक और महत्वपूर्ण बात बता दे, अटेंडेंस देना बहुत जरूरी है। अगर आप अटेंडेंस नहीं देते हैं आपका एप्लीकेशन, आपका जो एडमिशन है रद्द कर दिया जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं डीएलएड प्रथम वर्ष के प्रशिक्षु को सूचित किया जाता है कि आपका प्रशिक्षण आज दिनांक एक एक दो हजार चौबीस से प्रारंभ है। सभी प्रशिक्षु दस बजे से लेकर बारह तीस तक जो है अपराह तक संस्थान में प्रशिक्षण प्राप्त करेंगे और तदुपरांत संबंधित अभ्यास विद्यालय में दो बजे से लेकर आपके पांच बजे तक जो है क्या करेंगे, विद्यालय अनुभव कार्यक्रम वन के शिक्षक शिक्षण कार्य मतलब सुनिश्चित करेंगे। यानी कि आपको जो है देख मतलब आपको दस बजे से लेकर आपको जो है बारह बज के तीस मिनट तक जो है कॉलेज में क्लास करना है। कॉलेज में क्या करना है, क्लास करना है, जहां पर आपको पढ़ाया जाएगा। और उसके बाद जो है दो बजे से लेकर आपको जो है पांच बजे तक जो है एक सरकारी स्कूल में, सरकारी स्कूल में जो है आपको जो है प्रशिक्षण जो है शिक्षण कार्य जो है प्रयास करना है, यानी कि एसीपी वन जो है आपको करना है, जहां पर आपको जाकर बच्चों को पढ़ाना है, सीखना है कैसे पढ़ाए, बहुत सारी चीजें जो है आपको जानकारी प्राप्त करना है। वहीं पर मैं आपको बताना चाहूंगा एक और नोटिस, यहाँ पर मोटे मोटे अक्षरों में लिख दिया गया है नोट करके कि लगातार तीन दिन उपस्थित होने पर आपका नामांकन जो है रद्द कर दिया जाएगा। ये Diet siwan वाले का जो है नोटिस है। तो Diet siwan वाले बच्चे थोड़ा सब्र कीजिए और जल्दी जल्दी कॉलेज जाइए और वहां पर बचिए, नहीं तो फिर दिक्कत होगी। क्योंकि मैं आपको बताना चाहूंगा पहले भी बिहार में ऐसा नहीं था, अब बिहार में कड़ाई हो चुका है, आपको अटेंडेंस देना पड़ेगा, समझ गए। तो यहाँ पर नोटिस में लिखा गया है लगातार तीन दिन अनुपस्थित रहने पर नामांकन रद्द कर दिया जाएगा। और जो बच्चे पूछ रहे हैं कि सर मेरा कॉलेज में कब से स्टार्ट होगा, तो बाबू हमको जानकारी मिलेगा तो हम आपको बताएंगे, लेकिन अगर नहीं मिला है ना तो आप लोगों के पास भी फोन है, चैट करने के लिए फोन है, बात करने के लिए फोन है, लव सब कीजिएगा, गर्लफ्रेंड से पढ़ाइएगा, ये कीजिएगा वो कीजिएगा, लेकिन कॉलेज में एक बार बात करने में आपको शर्म आती है। तो ये बातें आपको समझना चाहिए। आपको जो है कॉलेज में बात करना चाहिए कि सर मेरा क्लास कब से स्टार्ट होगा। ऐसे मैं आपको बता दूं कि डीएलएड सेकंड स्पॉट एडमिशन का डेट आ गया है, तो शायद आपका जो है इस महीने के अंतिम में हो, क्योंकि टीचर वाले का ट्रेनिंग भी चल रहा है, स्पॉट एडमिशन भी हो रहा है, काम तो बहुत हो रहे हैं, लेकिन आपका ये भी दायित्व बनता है कि आप अपने कॉलेज में एक बार पूछिए कि सर हम लोगों का क्लास कब से स्टार्ट होगा, क्योंकि आपका सेशन भी तो कंप्लीट होना चाहिए ना, कि घर बैठे रहिएगा पढ़िएगा नहीं तो पास कैसे कीजिएगा, तो फिर कोई फायदा नहीं। तो आप लोग जरूर पता कीजिए। ओके, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much, take care.